Hello guys, welcome back my channel the Snehi family. कैसे हो आप सभी? आज मैं आप लोगों के साथ एक न्यू recipe शेयर करने वाली हूँ, matka kesar kulfi, जिसके लिए मैंने दूध लिया है और जिसे और मैंने गाढ़ा कर लिया है, बहुत नहीं हल्का। एंड इधर मिल्क पाउडर था, टेन काजू है और ट्वेंटी पीस बादाम है। अब मैं बादाम काजू सबको वो करूँगी, ग्राइंड करूँगी। तो मैंने जार में डाल दिया। Then चीनी आप अपने टेस्ट, अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा लेना, अगर आपको कम मीठा पसंद है तो कम लेना, because दूध भी गाढ़ा है तो वो वो भी ऑलरेडी मीठा हो चुका है एंड मिल्क पाउडर भी है तो वो भी मीठा है। तो मैंने चार से पाँच चम्मच लिया है। तो सारा हमारा मिक्सचर ग्राइंड हो गया है। अब हम सारे मिक्सचर को दूध में डालेंगे एंड अच्छी तरह इसे मिक्स करेंगे। सोची बहुत दिनों से कोई वीडियोस भी नहीं डाली हूँ, तो सोची आप और आप लोगों से बातें भी नहीं हुई है, तो क्यों ना आज न्यू recipe के साथ आप लोगों के साथ कुछ बातें भी हो जाए। और यहाँ मैं चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर दे रही हूँ। शॉर्ट्स शॉर्ट्स तो डालती हूँ पर वीडियो अभी नहीं डाल रही हूँ। और आप लोग देखती हो कि कुछ शॉर्ट्स तो देखते हो बट कुछ कुछ नहीं भी देखते हो, तो प्लीज़ सारे को देखा करो। एंड यहाँ हम केसर डालेंगे जिससे हमारा टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगे कुल्फ़ी का। और यहाँ मैंने मटका ले लिया, इसमें सारे मिक्सचर को डालूंगी, फिर फ्रीज़र में डालूंगी और ठंडा होने के बाद उसे खाऊंगी। और मैंने थोड़ा सा टेस्ट भी किया, बहुत ज़्यादा यमी लग रहा था। तो प्लीज़ आप लोग अपने घर पे इसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत प्यारा recipe है। एंड जब आप लोग ट्राई कर लोगे ना तो मुझे कमेंट्स करके बताना। इधर देखो एक खाली रह गया, <laughs> because जब इतना बचा नहीं था, सारे में ही हुआ, एक बेचारा <laughs> लावारिस की तरह हो गया। तो मैंने सारे में कवर लगा दिया है। अब मैं सारे को फ्रीजर में रखूँगी, जब पूरे तरह वो चिल्ड हो जाएगा, मतलब फिक्स हो जाएंगे, तब हम उसे खाएंगे। I hope आप लोगों को ये recipe अच्छा लगेगा। ये देखो मेरा matka kesar kulfi बन के तैयार है। मैंने थोड़ा सा उसमें से टेस्ट भी किया और रियल में बहुत ज़्यादा यमी बना। जब मैं ऋषिक को दी तो वो बहुत ज़्यादा मेरा तारीफ़ कर रहा था, बोला कैसे बनाया मुझे भी बताओ ना। <laughs> बोले क्यों तुम्हें बना के मुझे खिलाना है क्या? ये देखो। ओके गाइज़, तो आप लोग ज़रूर कमेंट्स करके बताना, अगर अपने घर पे बनाते हो तो मुझे बताना कमेंट्स करके कि कैसा लगा आप लोगों को ये recipe. एंड लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना प्लीज़। यमी यमी matka kesar kulfi.